हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए उड़द की दाल से बनने वाली बहुत ही tasty barfi की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसका टेस्ट कुछ कुछ मूंग की दाल के हलवे की तरह होता है, जो आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरीके से बनाया जाता है।
उड़द की दाल की barfi बनाने के लिए एक कप धुली हुई उड़द की दाल ले लीजिए। बिना छिलके वाली जो दाल होती है वो वाली दाल ले लीजिए, चलनी में डाल दें और इसे नल के नीचे साफ पानी से धो लें। तो हमें ज़्यादा नहीं धोना है, इसे भिगोना भी नहीं है, बस थोड़ा सा धोना है। धोने से जो इसका ऊपर जो केमिकल का छिड़काव होता है वो निकल जाएगा, जितनी भी गंदगी होती है वो निकल जाएगी। दाल धुल गई है, थोड़ा सा इसका पानी निकल जाने दें। जब इसका पानी निकल जाए तब इसे साफ कपड़े में डाल दें और कपड़े पर इस तरीके से फैला लें। यहाँ मैंने इसके नीचे एक प्लेट भी लगा रखी है। अब इसे धूप में रख देंगे। तो यहाँ मैं कर्री सी धूप में, यानी जो बिल्कुल तेज़ वाली धूप होती है, उसमें रख रही हूँ लगभग तीन से चार घंटे के लिए। एक घंटे बाद इसे थोड़ा सा आप दोबारा से सेट कर दें क्योंकि ये चिपक जाती है, और उसके बाद जब ये सूख जाए अच्छी तरीके से तब इसे मिक्सी में डाल दें। ये देखिए दाल सूख गई है, तो मैंने इसे मिक्सी में डाल दिया है। ढक्कन लगा लीजिए और इसका बारीक पाउडर बना लेंगे। ये मैंने पीस लिया है और मैं आपको हाथ से दिखाती हूँ कि मैंने इसे किस तरीके से पीसा है। ये देखिए बिल्कुल फाइन पाउडर बनाकर तैयार किया है। हल्का सा बीच में थोड़ा-थोड़ा दाना भी है, तो इसे हम चलनी से छानेंगे। आटा छानने वाली जो चलनी होती है उसे रख दें और इस दाल को अच्छी तरीके से छान लें। अब देखो दाल को पीसने के बाद बिल्कुल भी नहीं धोया जा सकता था, इसलिए पहले हमने दाल को धो लिया था। अब ये जो मोटा-मोटा जो बचा है इसे हटा दें। पाउडर हमारा बिल्कुल तैयार है उड़द की दाल का। अब एक कढ़ाई में इसको हम डाल रहे हैं, तो देखिए मैंने कप में डाल दिया है, नाप से डेढ़ कप आटा है। इसमें हम आधा कप desi ghee डालेंगे। desi ghee लीजिएगा, desi ghee से बहुत अच्छी खुशबू आती है। अब इसे गैस पर रख दें। गैस को शुरू में थोड़ा सा हम स्लो गैस से थोड़ा सा तेज़ रखेंगे, क्योंकि अभी हमारी जो हमने कढ़ाई ली है वो अभी इतनी गर्म नहीं है, तो इसलिए शुरू में गैस को तेज़ कर दें और जब कढ़ाई गर्म हो जाए उसके बाद गैस को थोड़ा सा कम कर दें। स्लो गैस पर हम इसको कलर बदलने तक भूनते रहेंगे। ब्राउन कलर हो जाएगा, अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। घी और जो आटा है दोनों अलग-अलग हो जाएंगे, तब हम गैस को बंद कर देंगे। ये देखिए दाल हमारी भुन चुकी है, ब्राउन कलर की हो गई है, अच्छे से सिक गई है। गैस पर से इसे हटा देते हैं और इसे अलग रख देते हैं। अब एक बर्तन में चीनी ले लीजिए, एक कप चीनी ले लीजिए। एक कप चीनी में एक कप पानी डाल देंगे।
और इसे गैस पर रख देंगे। इससे हम चाशनी बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ हम जो चाशनी बनाएँगे वो चिपचिपी चाशनी बनाकर तैयार करेंगे। तो चीनी घुल गई है, अब इसे चला लेते हैं, लेकिन उससे पहले एक चम्मच दूध डाल दिया है। चीनी को चेक करने के लिए उंगलियों के बीच में लें, यदि अच्छी तरीके से चिपक रही है, चिपचिपा रही है तो इसका मतलब चाशनी तैयार है। हमें आधे तार की चाशनी चाहिए। अब इसको उतार लेते हैं और वापस से जो हमने आटा भूना था उड़द की दाल का, उसे रख देते हैं। थोड़ा सा गर्म कर लेंगे क्योंकि जो हमारा घी है वो ठंडा हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम चाशनी। एकदम से सारी नहीं डालेंगे, थोड़ी थोड़ी कर कर डालेंगे। चाशनी का अंदाज़ा भी हो जाएगा कि हमें इसमें कितनी चाशनी डालनी है, क्योंकि हम जो इसके लिए घोल तैयार करेंगे ना, वो थोड़ा सा गाढ़ा होगा। यदि पतला हो जाएगा तो उसे सुखाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लें। कुछ लोग ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं, कुछ कम खाना पसंद करते हैं। और अब स्लो गैस पर इसे हम धीरे धीरे कर कर पकाएँगे। बस अब इसमें चाशनी नहीं डालेंगे, चाशनी हमने अच्छी तरीके से डाल दी है। अब इसे स्लो गैस पर पकाएँगे, लगातार चलाते हुए पकाएँगे। ये धीरे धीरे गाढ़ी होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि barfi जमाने के लिए जो हम इसका पेस्ट तैयार कर रहे हैं वो थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए। देखिए चारों ओर जो तली है कढ़ाई की वो छूटना शुरू हो गई है। अब डाल देंगे इसमें इलायची पाउडर पौन चम्मच, साथ में ले लीजिए आप बादाम कटे हुए, पिस्ते की कतरन भी ले लेंगे। तो ये लगभग दो टेबल स्पून है बादाम की कतरन और पिस्ते की कतरन। अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। गैस को मैंने थोड़ा सा तेज कर दिया है और इसे सूखने तक चलाते रहेंगे। ये देखिए बढ़िया से गाढ़ा हो गया है। ये देखिए जो barfi जो हमें जमानी है बिल्कुल इसी तरीके का हमें पेस्ट चाहिए, एकदम गाढ़ा। यदि पतला करेंगे तो जो barfi है वो अच्छी तरीके से जमेगी नहीं और उसके पीसेस नहीं बनेंगे। गैस को बंद कर देंगे। गैस पर से हमने इसे हटा लिया है और गर्मा गर्म ही इसे ग्रीस लगी हुई किसी भी प्लेट पर फैला दें। या मैंने दो प्लेट तैयार करके रखी हैं, यदि थोड़ा सा ज़्यादा हुआ तो दूसरी प्लेट में भी लगा देंगे। एक में ही आ गया है, दूसरी प्लेट की हमें ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा मैंने इसे ऊपर से सेट कर दिया है और अब इसे थोड़ा सा टैप कर दिया है और इसे रख देंगे हम ठंडा होने के लिए। तो रख देते हैं इसे ठंडा होने के लिए। Barfi हमारी अच्छी तरीके से ठंडी हो गई है तो अब इसके पीसेस काट लेते हैं। पीसेस आप अपनी पसंद के अनुसार काटिए, या मैं चकोर पीसेस में काट रही हूँ। देखिए कितने बढ़िया तरीके से कट रही है ना। और यदि आपको इसके ऊपर चांदी का वर्क लगाना है तो पीसेस करने से पहले ही इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा दें। मैं चांदी का वर्क यूज़ नहीं करूँगी, इसे ऐसे ही रखूँगी। और देखिए कितनी बढ़िया barfi बनकर तैयार हुई है। तोड़ करके दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट है। ये देखिए कितनी बढ़िया barfi बनकर तैयार हुई है।
ये देखिए, सुपर सॉफ्ट barfi टेस्ट में भी बहुत अच्छी है। बिल्कुल जैसे मूंग के दाल की हलवा होता है, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट होता है। मैंने इसे ड्राई फ्रूट से सजाया है और देखिए कितनी डिलीशियस, कितनी यम्मी बनकर तैयार हुई है, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो ज़रूर से बनाइएगा। आज की आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। यदि रेसिपी पसंद आ रही है तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि जब भी आप कोई कमेंट करते हैं तो मुझे फीडबैक मिलता है कि मेरी रेसिपीज़ कैसी बनकर तैयार हो रही हैं। यदि आपके मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स मिलते हैं तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और, और भी अच्छा करने का मन करता है। तो आज की आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे पता है आपको ज़रूर से पसंद आई होगी, क्योंकि इसे बनाना बहुत इजी है, बहुत आसान है। तो इस बार दीपावली पे आप इस barfi को बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरह नई रेसिपी में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।